soya chunks की इतनी शानदार सब्जी यकीन मानिए दोस्तों आप लोगों ने अभी तक नहीं ट्राई किया होगा। और इसकी जो सबसे बड़ी और ख़ास बात यह है कि यह बनता है बहुत ही कम मसालों में और बहुत ही आसान तरीके से। नमस्कार दोस्तों, cook with passion में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो यहाँ पर हमने ले लिया है सोया chunks और अब इसमें हम डाल देते हैं पानी। पानी इतना कि यह पानी में डूब जाए और यह पिंच हल्दी, साथ ही जाएगा वन फोर्थ टेबल स्पून नमक। और अब इसे हम फ्लेम पर रखते हैं और इसमें एक उबाल आने देंगे। इससे उबाल आने के बाद इसे हम फ्लेम पर से उतार लेते हैं और ठंडे पानी में डालकर अच्छे से धो लेते हैं। और अब इसके सारे पानियों को निचोड़कर सारे चंक्स हम एक बाउल में रख लेते हैं। तो अब हमने लिया है एक कढ़ाई और इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार लीजिए। साथ ही दो बड़े साइज़ के प्याज हमने लिए हैं जिन्हें स्लाइस कर लिया है। बहुत पतला नहीं काटने की ज़रूरत है, आप रफली भी चॉप कर सकते हैं। और अब इन्हें हम अच्छे से भून लेंगे। तो यह देखिए, यह हल्का सा ट्रांसलूसेंट हो गया है। तो बस अब इसी स्टेज पर हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो यहाँ पे यह तैयार हो गया है प्याज। तो अब हमने उसी सेम कढ़ाई में हमने डाल दिया है सोया chunks और इन्हें भी हल्का सा भून लेते हैं। तक सोया chunks भून रहे हैं, हम बनाते हैं टमाटर की प्यूरी। तो यहाँ पर हमने तीन टमाटर ले लिए हैं और अब उसमें हम डाल देंगे लहसुन की कलियाँ। यह बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हें बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा क्योंकि स्वाद इन्हीं से आता है। साथ ही जो प्याज हमने भून के तैयार किए हैं इन्हें भी इसमें डालते हुए इसे अच्छे से एक प्यूरी टमाटर की हम तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर यह देखिए प्याज, टमाटर और लहसुन की प्यूरी तैयार हो चुकी है। तो अब हम सोया chunks को एक बार चेक कर लेते हैं। तो यह भी बिल्कुल भुनकर हो गया है तैयार। फ्लेम को आप मीडियम टू लो पर रखिएगा। अब इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो यहाँ पर यह देखिए सारे सोया chunks हमने निकाल लिए हैं। अब उसी सेम कढ़ाई को इस्तेमाल करते हुए हम उसमें डालेंगे एक चम्मच तेल, साथ ही डाला है तेज पत्ता और यह इसमें जाएगा करी पत्ता, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, एक चम्मच धनिया पाउडर और साथ ही आप आधा चम्मच इस्तेमाल कर सकते हैं कोई भी सब्जी मसाला। और अब इन्हें अच्छे से कर लीजिए मिक्स। अब हमने डाल दिया है स्वादानुसार नमक। यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, मसाले जल सकते हैं इसलिए फ्लेम को थोड़ा सा लो पर ही रखिएगा। और अब यहाँ पर जो प्यूरी हमने तैयार की थी टमाटर, प्याज और लहसुन की, इसे भी डाल देते हैं। और यहाँ पर मिक्सर ग्राइंडर धुलकर हमने थोड़ा सा पानी डाला है और अब इसे अच्छे से कर लेते हैं मिक्स और इसमें बस आने देते हैं एक उबाल। तो ये देखिए उबाल इसमें आ गया है। तो अब जो सोया chunks हमने तैयार किए थे भुन के, वह भी इसमें हम डाल देंगे।
और इन्हें अच्छे से करेंगे मिक्स। मिक्स कुछ इस तरह से करेंगे कि सारे जितने भी आपके सोया chunks हैं वो मसालों में अच्छे से कोट हो जाएं। और बस अब हम इसको अच्छे से ढक देते हैं और पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देंगे। बीच में हम इसे एक बार ज़रूर चेक करेंगे। तो यह देखिए, यह काफ़ी पानी भी छोड़ दिया है, इसलिए दोस्तों इसमें पानी डालने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं होती है। और फिर से हमने इसे ढक दिया है और अब फाइनली पाँच मिनट बाद यह सब्जी आपकी बनकर हो गई है तैयार। इस सब्जी की सबसे खास बात है कि यह बहुत ही आसान तरीके से बनती है और बिल्कुल लास्ट में हमने मिलाया है धनिया पत्ती। अगर आप धनिया पत्ती नहीं मिलाना चाहते हैं तो आप इसमें कसूरी मेथी भी मिलाइए, उससे भी टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। आप इसे रोटी के साथ, दाल चावल के साथ, टिफ़िन में आराम से खा सकते हैं। यह बहुत ही टेस्टी बनती है और साथ ही होती है बहुत जूसी और कितने आसान तरीके से बनती है यह तो आप लोगों ने देख ही लिया होगा। दोस्तों अगर आपने इस वीडियो से कुछ भी सीखा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अगर वीडियोज़ अच्छे लगे तो इन्हें लाइक और शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक रखिए आप लोग अपना ख्याल। नमस्कार।